नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश में जो कल 22/11/2020 को हिंदी की परीक्षा हुई है सेट की, उसका जो प्रश्न पत्र है उसमें जो प्रश्न पूछे गए थे उनको डिस्कस करूंगा। तो इस वीडियो में मैं सिर्फ उन प्रश्नों को डिस्कस कर रहा हूं दोस्तों जिन प्रश्नों के ऊपर मैं बिल्कुल श्योर हूं कि उनके उत्तर वही हो सकते हैं। हालांकि पिछले कल की जो परीक्षा थी बहुत ही एक तरीके से कह सकते हैं कि टफ पूछा गया था, जो बहुत ही कंसेप्चुअल था, बिल्कुल आप ऐसे नहीं कि रट्टा मार के जो है इस परीक्षा को पास कर सकते थे, इस तरीके का प्रश्न पूछा गया था। तो ऐसे में जो हमारी परसेंटेज ऑफ कट ऑफ है वो नीचे रहने की संभावना एक बार फिर इस बार बनती नजर आती है। तो चलिए दोस्तों एक बार से देख लेते हैं कि कौन-कौन से वो प्रश्न हैं जो पिछले कल की परीक्षा में पूछे गए थे। तो यहाँ पर देखिए पहला जो प्रश्न है, ब्राह्मण के संपादक थे। तो देखिए इसका जो सही उत्तर था ये था विकल्प नंबर सी, प्रताप नारायण मिश्र। ठीक है, ब्राह्मण जो पत्रिका थी। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या दो, ये कहते हैं कि अंबेडकर दर्शन में क्या मिलता है। तो यह है आपका विकल्प नंबर एक, देखिए मनुवाद का विरोध इसका सही उत्तर होना चाहिए था। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए जो आपका साहित्य शास्त्र है वहां से पूछा गया है ये कि वर्ड्सवर्थ थे, तो ये थे आपकी स्वच्छंदतावादी, विकल्प नंबर ए इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। एक कहानी यह भी आए में आए रंगरेज बाबा के प्रसंग में लेखिका को पहली बार समझ में आता है। तो दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर मुझे नहीं मालूम है, अगर आपको इस प्रश्न का उत्तर मालूम है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उसे बता सकते हैं। इसके बाद जो पांचों प्रश्न है देखिए अंधा युग में प्रतिहिंसा का प्रतीक है, तो यह आपका अश्वत्थामा, विकल्प नंबर डी इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। तुलसीदास ने रामचरितमानस के अंत में जिस मानस रामायण को मानस रूप में भाषाबद्ध करने की बात की है उसका रचनाकार किसे बताया है, तो यह आपका भगवान शिव, विकल्प नंबर सी। ठीक है, फिर देखिए प्रश्न संख्या आठ हम देख लेते हैं कि नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध में भीतर की ओर देखने की बात के संदर्भ में किस महापुरुष की ओर संकेत है, तो यह आपका विकल्प नंबर सी, महात्मा गांधी। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए डॉक्टर तुलसीदाम तुलसीराम ने मुर्दहिया के प्रकाशन का श्रेय किस पत्रिका के संपादक को दिया है। तो देखिए इनकी जो आत्मकथा मुर्दैया है और इसकी भूमिका में इन्होंने ये चीज़ कही है देखिए कि ये तद्भव के जो संपादक हैं अखिलेश, उनका उनको इसने श्रेय दिया है। ठीक है, नेक्स्ट से देखिए विकल्प नंबर दस, प्रश्न नंबर दस, इनमें से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण नहीं है। तो ये भी दोस्तों श्योर नहीं है अभी। तो प्रश्न संख्या ग्यारह हम देख लेते हैं कि टी एल टी एस इलियट के अनुसार परंपरा है। तो देखिए टी एस इलियट के अनुसार जो परंपरा है ये आपका अतीत की उत्तमांश, अतीत का उत्तमांश, विकल्प नंबर सी। प्रश्न संख्या बारह है देखिए काव्य भाषा की दृष्टि से कौन सा युग्म गलत है। तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होना चाहिए था, सही उत्तर होना चाहिए था। मम्मट का देखिए रमणीयार्थ प्रतिपाद का शब्द काव्यम, तो ये मम्मट की नहीं है, किसकी है, ये पंडित जगन्नाथ की है।
पंडित राम जगन्नाथ जो हैं उनकी ये पंक्तियां हैं। विकल्प नंबर डी इसका क्या था, सही उत्तर था। तेरह देखिए, नाटक की दृष्टि से कौन सा विकल्प सही है? तो इनमें से जयशंकर प्रसाद है, देखिए उनके जो नाटक हैं अजातशत्रु, कामना और जनमेजय का नागयज्ञ। तो तेरह का भी विकल्प नंबर डी क्या था, सही उत्तर था। इसके बाद हम सीधा प्रश्न संख्या सोलह देखेंगे। देखिए यह है कि कोसी का घटवार में अकेलेपन अथवा सन्नाटे की अभिव्यक्ति के लिए उपयोग किया गया है। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये है आपका विकल्प नंबर डी, स्मृति का। भक्ति के उद्भव के संदर्भ में किस मान्यता का उल्लेख हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथों में नहीं है? तो देखिए सेवनटीन का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, भक्ति वैदिक परंपरा का पुनरुत्थान है। बाकी चीज़ें क्या हैं भक्ति के उद्भव के संदर्भ में कही जाती हैं। नेक्स्ट है देखिए, आदिकाल में लिखित सूफी प्रेमाख्यान है। तो ये है आपका चंदायन, ये तेरह सौ उन्यासी में लिखा गया था और भक्ति काल का समय भी इतना ही माना जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस कवि ने सतसई की रचना नहीं की है? तो देखिए इन कवियों में से जो सतसई की रचना नहीं की गई है वो जोधराज, विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही होगा। बाकी के जो तीन अन्य हैं इन्होंने सतसई की रचना की हुई है और इस तरीके का प्रश्न जो है पहले भी पूछा गया था आ, सेट की परीक्षा में ही। नेक्स्ट देखिए, श्री शारदा पत्रिका में हिंदी में छायावाद श्रृंखला के निबंध लिखने वाले कवि हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर डी, मुकुटधर पांडे। असाध्य वीणा कविता में अभिव्यक्ति है। तो देखिए असाध्य वीणा में जो अभिव्यक्ति है यह है अहम के विलयन की, और असाध्य वीणा किसकी है, यह है आपकी अज्ञेय की। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, शिवशंभू के चिट्ठे में नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, संबोधन परक शैली। ठीक है, बाकी सारी चीजें इसमें सम्मिलित हैं। नेक्स्ट देखिए, शरद की जीवनी आवारा मसीहा का विभाजन तीन पर्वों में किया गया है। इन पर्वों में से किसी भी पर्व का किसी भी पर्व का नाम नहीं है, मतलब एक जो है पर्व उसका नाम इसमें नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था देखिए विकल्प नंबर सी, दिशांतर। हिंदी कोश के अनुसार कौन सा क्रम सही है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर है, इस तरीके का प्रश्न भी अब सेट की परीक्षा में पूछा जाता है कि क्रम जो शब्दकोश है, जो हिंदी शब्दकोश हैं, तो उनके अनुसार जो शब्दों का क्रम आपको लगाने को पूछा जाता है। तो यहाँ जो सही विकल्प है वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, दस्त, द्रोह, द्वंद्व और द्विज। तो ये वाला विकल्प इसमें क्या है, सही है। आप किसी भी डिक्शनरी में इसको जाके देख सकते हैं, यही क्रम आपको दिखेगा। पहले दस्त होगा, उसके बाद द्रोह आएगा, फिर द्वंद्व, फिर द्विज। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी फाइव, काव्य का एक प्रयोजन कांता समित उपदेश किस आचार्य ने बताया है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर था ये था आपका आचार्य मम्मट, विकल्प नंबर बी इसका क्या था, सही उत्तर था। प्रश्न संख्या छब्बीस है देखिए, निम्नलिखित में से किस वर्ग की सभी कहानियां एक ही रचनाकार की हैं? तो देखिए एक ही रचनाकार की जो कहानियां हैं ये है मलबे का मालिक, परमात्मा का कुत्ता, आर्द्र और अपरिचित। तो ये मोहन राकेश की हैं। ठीक है, तो विकल्प नंबर सी इसका क्या होना चाहिए था, सही उत्तर था। ठीक है, अगला है देखिए प्रश्न संख्या सत्ताईस, संपूर्ण क्रांति नारा था, तो ये था लोहियावादियों का, विकल्प नंबर सी इसका क्या था, सही उत्तर होना चाहिए था। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए प्रश्न संख्या उनतीस, उसने कहा था का केंद्रीय भाव है, तो देखिए ये है उदात्त प्रेम। ठीक है, अगला है देखिए उसके बाद प्रश्न संख्या इकतीस कि कौन सी रचना रामनरेश त्रिपाठी की नहीं है, तो ये है आपका रंग में भंग, तो ये किसकी है, ये मैथिली शरण गुप्त जी की हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ से हम सीधा छत्तीसवें और सैंतीसवें प्रश्न को देखेंगे कि भारतेंदु युग में किस विधा की रचनाएं नहीं मिलती हैं, तो ये आपकी कहानी विधा की रचनाएं इसमें नहीं मिलती हैं। ठीक है, तो बाकी जो और विधाएं हैं देखिए, चाहे आपका उपन्यास हो, चाहे आपका निबंध हो या फिर नाटक हो, तो ये वाली सारी कहाँ पर मिल जाती हैं, भारतेंदु युग में मिलती हैं। जबकि कहानी हम देखते हैं कि उन्नीस सौ के आसपास से ही शुरू हुई है लिखना। ठीक है, नेक्स्ट से देखिए प्रश्न संख्या सैंतीस, प्रेमचंद का उपन्यास बाजार हुस्न हिंदी में किस नाम से प्रकाशित हुआ, तो ये है आपका सेवा सदन, इसका होगा सही उत्तर विकल्प नंबर डी। मानस का हंस में है, तो देखिए इसमें जो है तुलसी का प्रेमी रूप, विकल्प नंबर ए इसका क्या होना चाहिए था, सही उत्तर था। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या, उसके बाद हम देखेंगे चौवालीस, आचार्य शुक्ल के हिंदी साहित्य का इतिहास से पूर्व प्रकाशित इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य विमर्श के लेखक हैं, तो देखिए इसका जो सही उत्तर था ये था आपका पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, तो ये उन्नीस सौ तेईस में लिखा था। हालांकि डेट शायद एक आधा साल ऊपर नीचे हो सकती है दोस्तों, तो आप इसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा कि ये कब लिखा था इन्होंने हिंदी साहित्य विमर्श। मैंने आपको राइटर इसका बता दिया कि ये पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए अगला जो प्रश्न हम देख लेते हैं वो है आपका प्रश्न संख्या उनचास। देखिए उड़िया भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है, तो ये है आपका विकल्प नंबर बी मागधी, ये माना है भोलानाथ तिवारी ने। ठीक है, तो विकल्प नंबर बी मेरे अनुसार दोस्तों इसका सही उत्तर होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि इस प्रश्न का उत्तर कुछ और है तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं इक्यावन। तो देखिए हिंदी की उपभाषा वर्ग और बोलियों के संदर्भ में कहना सही होगा कि, तो देखिए जो कथन इसमें सही था वो पूछा गया है कि क्या है, पूर्वी हिंदी उपभाषा वर्ग का विकास मागधी अपभ्रंश से हुआ है, तो ये अर्ध मागधी अपभ्रंश से हुआ है। ठीक है, तो इसलिए ए इसमें सही उत्तर नहीं होना था। तो सही जो इसका उत्तर है देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर डी, सी और डी। ठीक है, तो इसमें क्या है, जो गढ़वाली और बोली नैनीताल, पिथौरागढ़ और अल्मोड़ा में व्यवहृत है, जबकि कुरु जनपद से संबद्धता के कारण खड़ी बोली को कौरवी कहते हैं। ठीक है, तो अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या बावन, फ्रेंच विद्वान तीन ने साहित्य की विभिन्न प्रवृत्तियों के मूल में सक्रिय माना है, तो ये मानते थे जाति, वातावरण और क्षण विशेष को। ए बी सी इसका क्या था, सही उत्तर था, मतलब विकल्प number B will be the right answer.
प्रश्न संख्या चौवन है, देखिए द्विवेदी युगीन कविता की प्रमुख विशेषताएं हैं। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी, ए, बी और सी, राष्ट्रीय और सांस्कृतिक चेतना, सामाजिक कुरीतियों का विरोध और स्वच्छंद प्रेमाभिव्यक्ति। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं पचपन, हिंदी गद्य विधाओं के संदर्भ में सही कथन है। तो इसका भी सही उत्तर होगा बी, देखिए बी और सी, प्रेमचंद घर में और कलम का सिपाही प्रेमचंद की जीवनियां हैं। ठीक है, जबकि हादसे और आप हुद्री आत्मकथा विधा की रचनाएं हैं। तो ये वाला कथन क्या है, सही है। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या, इसके बाद हम सीधा साठ में चले जाएंगे। सिक्सटी का जो सही उत्तर होगा देखिए तमस के संदर्भ में सही कथन कौन सा है, तो ये आपका विकल्प नंबर सी, ये कहते हैं कि बी और सी इसमें क्या है, सही है। शाहनवाज में हिंदुओं के प्रति द्वेष का भाव है और हरनाम सिंह बंतों से बहुत अधिक प्रेम करता है। कुछ एक विद्यार्थी नत्थु से पैसे के लोभ में दंगे में शामिल होता है, तो नत्थु को पैसे का लोभ तो था लेकिन दंगे में वो शामिल नहीं होता है, तो ए इसका क्या था, सही नहीं होना था। ठीक है, तो विकल्प नंबर बी और सी इसके सही होने चाहिए थे, मतलब कि सी उत्तर होगा इसका। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या बासठ, आगरा बाजार नाटक के आरंभ में नगर की दुर्दशा का वर्णन करने वाली कविता में उल्लेख है। तो आगरा बाजार में जो उल्लेख है देखिए यह है आपका विकल्प नंबर सी, बी और डी, दुकानदारों की खराब हालत का और कविता गाने वाले की आगरा के प्रति चिंता का। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध में पशुता को हराने के लिए स्व का बंधन आवश्यक माना गया है या फिर स्वार्थ चरित्र चरितार्थता को पर्याय के रूप में प्रस्तुत किया गया है। तो दोस्तों इस प्रश्न के उत्तर को लेकर भी मैं श्योर नहीं हूं। अगर आपको लगता है कि आपको जानकारी है इस प्रश्न के उत्तर की तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। उसके बाद हम सीधे देखिए सिक्सटी सिक्स प्रश्न पे आ जाते हैं कि रचनाओं का जो प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से सही क्रम पूछा गया था वो हम देखते हैं। तो इसका देखिए सही उत्तर होगा आपका बी, अंधेर नगरी, फिर उसके बाद कामना, फिर आषाढ़ का एक दिन और आखिर में आठवां सर्ग। ठीक है, तो ये इसका सही क्रम था। फिर है भारतीय संवेदनता आंदोलन के संदर्भ में काल के अनुसार सही क्रम है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर सी। सबसे पहले आपका चंपारण सत्याग्रह है, उसके बाद असहयोग आंदोलन, फिर दांडी मार्च और आखिर में भारत छोड़ो आंदोलन। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए पाश्चात्य काव्यशास्त्र से संबंधित पुस्तकों के काल के अनुसार क्रम है। तो देखिए 68 का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर डी, रिपब्लिक। ये ये किसका था, प्लेटो का था, जबकि पोइटिक्स अरिस्टोटल की थी, लिरिकल बैलेड्स ये आपका विलियम वर्ड्सवर्थ का, प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म ये लिखा था आई ए रिचर्ड्स ने। ठीक है, तो ये इसका सही क्रम था। अगला प्रश्न है देखिए निम्नलिखित में से किस विकल्प में रामचरितमानस के कांडों का सही क्रम है। तो जो सही क्रम है देखिए वो है आपका 69 का, देखिए विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा। बालकांड, अयोध्याकांड, अरण्यकांड और किष्किंधा कांड, ये सही क्रम था। नेक्स्ट है देखिए काव्यांग निरूपण के निम्नलिखित ग्रंथों का रचनाकाल की दृष्टि से सही क्रम क्या है। तो देखिए काव्यांग निरूपण के जो ग्रंथ हैं उनका सही क्रम पूछा गया है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर डी, रसिक प्रिया, कविकुल कल्पतरु, रस प्रबोध और जगत विनोद। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, शेखर एक जीवनी भाग के चार खंडों का सही क्रम है 71। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, उषा और ईश्वर, बीज और अंकुर, प्रकृति और पुरुष, पुरुष और परिस्थिति। ठीक है, इकहत्तर का देखिए क्या होगा, सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या 72, तो ये कहते हैं कि तार सप्तक से चौथा सप्तक तक के कवियों का सही क्रम है। तो यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थियों ने क्या किया है कि जो इनको जन्मकाल के आधार पर रख दिया था, जन्मकाल के आधार पर नहीं रखना था इनको, मतलब कि पहले जो तार सप्तक आया उसके बाद कौन आया, दूसरा सप्तक, फिर तीसरा, फिर चौथा, मतलब उनको हमने क्रमानुसार रखना था। तो गिरिजा कुमार माथुर सबसे पहले आने थे इसमें, क्योंकि ये पहले जो तार सप्तक है, है ना, उसमें शामिल हैं। फिर जो शमशेर बहादुर सिंह हैं, देखिए ये दूसरे सप्तक में हैं। ठीक है, शमशेर बहादुर सिंह दूसरे सप्तक में हैं, केदारनाथ सिंह तीसरे सप्तक में, और नंद किशोर आचार्य जो है ये आखिरी जो चौथा सप्तक है उसमें शामिल हैं। तो ये इसका सही क्रम था, ना कि जन्म के अनुसार इनको रखना था। नेक्स्ट देखिए, संस्कृति और सौंदर्य निबंध में कवियों का उल्लेख का सही क्रम क्या है। तो देखिए संस्कृति और सौंदर्य निबंध में कवियों का उल्लेख सही से पूछा गया है दोस्तों। तो अगर तो जन्मकाल के आधार पर होता तब हम इसका विकल्प नंबर जो सी है देखिए वो सही करते, लेकिन संस्कृति और सौंदर्य निबंध में कवियों का उल्लेख का सही क्रम क्या है ये भी हमें एग्जैक्ट श्योर नहीं है दोस्तों। तो अगर आपको इस प्रश्न का उत्तर मालूम है तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, प्रकाशन वर्ष के अनुसार उपन्यासों का सही क्रम क्या पूछा गया है। सबसे पहले इसमें परीक्षा गुरु आएगा, देखिए ये अठारह सौ बयासी में, जबकि कर्म भूमि आपका 1933 में, अंधेरे बंद कमरे ये लिखा गया था 1961 में, और आखिर में जो शहर में घूमता आईना है देखिए ये उन्नीस सौ तिरसठ में। ठीक है, तो ये इसका क्या होना था, सही क्रम होना था। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा पुस्तकों का सही क्रम क्या है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो था आपका विकल्प नंबर बी, इसका क्या था, सही उत्तर था। क्या भूलूं क्या याद करूं, ये सबसे पहले था, उसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में, उसके बाद नीड का निर्माण फिर 1970 में, फिर बसेरे से दूर और दश द्वार से सोपान तक, ये इनका आखिरी भाग था। ठीक है, तो बी इसका सही उत्तर होना चाहिए था। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या 76, सामाजिक परिवर्तन के लिए उपयुक्त कार्य योजनाओं को विचार सारणियों से सुमेलित कीजिए। तो देखिए इसका जो सही उत्तर था विकल्प नंबर सी, ये मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, आप बाकी आप इसको मिलान कर लीजिएगा। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या 77, 77 का देखिए पात्रों के साथ उनकी चारित्रिक जो विशेषताएं हैं इनको सुमेलित करने को कहा गया था। तो इसका भी मैं सिर्फ आपको उत्तर बता रहा हूं दोस्तों, बाकी आप इसको मिलान खुद कर लीजिएगा क्योंकि इसका उत्तर भी क्या है देखिए विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। उसके बाद हम अगला प्रश्न देख लेते हैं 78, निम्नलिखित शब्दों को उनके स्रोत के आधार पर सुमेलित कीजिए। तो देखिए छायादार जो शब्द है वो आपका संकर शब्द है। ठीक है, तो ए के साथ जहां पर चार होगा तो वो क्या है, वो आपका सही उत्तर होगा। तो विकल्प नंबर 78 का देखिए क्या होगा, सी सही उत्तर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, निम्नलिखित वाक्यांशों को उनसे संबंधित मनोविकारों से सुमेलित कीजिए। तो देखिए दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर मेरे अनुसार बी होना चाहिए था। अगर आपको लगता है कि इसका उत्तर कुछ और है तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, हालांकि मैं इस प्रश्न के साथ श्योर नहीं हूँ। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, देखिए निम्नलिखित उपन्यासों को उनके वर्ण्य विषय से सुमेलित कीजिए। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर डी। बाकी आप इसका मिलान खुद कर सकते हैं कि डी के साथ कौन-कौन से सही बैठ रहे हैं। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित उपन्यासों को उनके स्त्री पात्रों से सुमेलित कीजिए। तो इस प्रश्न का उत्तर भी विकल्प नंबर डी होगा, बाकी आप इसका भी मिलान कर सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित आलोचकों, आलोचना पुस्तकों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर बी। ठीक है, तो बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा, मिलान आपने करना है। उसके बाद 83 है देखिए, काव्य पंक्तियों को उनके कवियों के साथ सुमेलित कीजिए। देसिल बनना सब जन मिठा, यहाँ पर देखिए यह मिलाया हुआ भी है, यहाँ से आपका ये सारा का सारा सही हो जाना था, तो बी इसका क्या है, सही उत्तर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, देखिए 84, निम्नलिखित वक्तव्यों को उनके विचारकों के साथ सुमेलित कीजिए। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर ए, मन आवेगों का तंत्र है, ये किसने कहा था, आई रिचर्ड्स ने कहा था। ये अगर आपको होता पता तो ये भी सही हो जाना था। या फिर यहाँ देखिए उदात्त से इसको निकाला गया है और प्रबल भावों का सहज उछालन विलियम वर्ड्सवर्थ, मतलब ये इसका सही उत्तर था। नेक्स्ट है देखिए 85, व्यंजन द्वितीयकरण, ये किसमें, खड़ी बोली में है, औकारांतता आपका ब्रजभाषा में है, तो यहाँ से इसको निकाला जा सकता था ईजिली। तो 85 का जो सही उत्तर होना चाहिए था वो विकल्प नंबर डी सही था। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या 86, अभिमन्यु अनंत मॉरिशस और उसके बाद जो अन्य है देखिए इनको आप मिला सकते हैं, हालांकि ए के साथ भी तीन है और डी के साथ भी तीन है। यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए 86 का वो विकल्प नंबर ए ही सही होगा, क्योंकि सुधा ओम ढींगरा जो हैं ये कहाँ से हैं, ये अमेरिका से ही हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या 88, उसको हम देख लेते हैं। काव्य पंक्तियों को उनमें प्रयुक्त अलंकारों के साथ सुमेलित करना था आपने, तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों ये होगा आपका विकल्प नंबर सी सही उत्तर होगा इसका। ये वाला प्रश्न आपको जो आपकी पुस्तक है देखिए सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे, जहाँ पर अलंकारों के संबंध में बात कही है, वहाँ से इस प्रश्न को सीधे ही रखा गया है, तो वहाँ से आपको जाके इसको मिलान कर सकते हैं यहाँ पर भी कि 88 का क्या होगा, विकल्प नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या 89, आपने पात्रों को उनसे संबंधित नाटक, नाटकों से सुमेलित करना था, तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर बी, बाकी मिलान आप करते रहिएगा। नेक्स्ट है देखिए उसके बाद नाइन्टी प्रश्न, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को संबंधित कविता के साथ सुमेलित कीजिए। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो था विकल्प नंबर सी, जहां पर ए के साथ क्या था, तीसरा था, राम की शक्ति पूजा धिक जीवन को जो पाता आया हो विरोध। तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे जो प्रश्न जो मैंने आपके बीच में रखे। हालांकि इसके बाद की जो स्थापना और तर्क वाले प्रश्न हैं वो मैं बिल्कुल जब श्योर हो जाऊंगा कि जो प्रश्न मुझे इसके बाद बिल्कुल सही लगेंगे या जिनको मैं सॉल्व कर पाऊंगा तो वो मैं आपके लिए लेकर आऊँगा कि जितने भी हमारे प्रश्न बचे हैं, लगभग 60 के आसपास के प्रश्न हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं। बाकी जो शेष बच जाते हैं दोस्तों उनको लेकर मैं जल्द आपके बीच में हाजिर होऊंगा। फिलहाल अगर आप लोगों को इन प्रश्नों में कुछ एक डाउट्स हैं या लगता है कि कुछ एक प्रश्न के उत्तर मुझसे गलत हुए हैं तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं ताकि सब स्टूडेंट्स तक सही जानकारी प्राप्त हो सके। और मुझे लगता है कि जल्द ही हमारी जो ऑफिशियल आंसर की है वो हम सब लोगों के बीच में होगी, वहाँ से हम ज़्यादा अच्छे तरीके से देख पाएंगे कि कितने हमारे प्रश्न सही हुए थे और कितने गलत हुए थे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।